राम राम दोस्तों, लीजिए मैं फिर से हाजिर हूँ एक और रेसिपी के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ सूजी और वेजिटेबल से बने हुए स्क्वायर्स। ये आप Snacks में भी खा सकते हैं, Breakfast में भी खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाई है। सबसे पहले हमने इंडक्शन ऑन कर लिया है, कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाल लिया है और थोड़ी सी राई को तड़का लिया है। जैसे ही हमारी राई तड़क जाएगी, हम इसमें एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को बारीक काट लेंगे और इसमें डाल देंगे। इसको हम हिला लेंगे और अब हम इसमें अपनी बाकी की वेजेस ऐड कर लेंगे। सबसे पहले मैं ऐड करूँगी इसमें कैप्सिकम। कैप्सिकम मैंने बारीक बारीक काट ली है। येलो और ग्रीन दो मेरे पास थी, मैंने दोनों को बारीक काट लिया है। एक गाजर को मैंने कद्दूकस कर लिया है, इसे भी मैं मिक्स कर रही हूँ। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हिला लेंगे, थोड़ा सा भूनने देंगे। दो तीन मिनट के लिए हम इसको भून लेंगे। वेजेस are अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो। आप पनीर के पीसेस डालना चाहें वो भी डाल सकते हैं, मशरूम डालना चाहें वो भी डाल सकते हैं। मैं अब इसमें मिलाऊंगी सूजी। आधा कप मैंने सूजी ली है, वो मैं इसमें मिलाऊंगी। वो भी इसी के साथ हम थोड़ी देर भून लेंगे। दो तीन मिनट मैंने वेजेस को भून लिया है और दो तीन मिनट के लिए मैं सूजी के साथ भूनूंगी। बीच बीच में हिलाते रहेंगे ताकि हमारी सूजी बर्न ना हो। और अगर आपने भुनी हुई सूजी ली है तो आप उसे बाद में डाल सकते हैं, फिर उसको सब्जियों के साथ भूनने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी हमारी सूजी भी लगभग भुन सी गई है। टोटल हमें पाँच छः मिनट हो चुके हैं इसको भूनते हुए। और अब मैंने इसमें मिला दिए हैं थोड़े से बॉयल मटर, हरा धनिया कटा हुआ और एक हरी मिर्च कटी हुई। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट करें, आप डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो नहीं। इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मटर हमारे उबले हुए ही हैं तो वो कच्चे तो रहेंगे नहीं। सब कुछ अच्छे से मिक्स करके सूजी भी हमारी भुन चुकी है। अब हम इसमें अपना मिला लेंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिलाएं। थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च डाली है और थोड़ी सी काली मिर्च। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। गरम मसाला ऐड करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं।
सब कुछ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। मैं इसमें मिला रही हूँ डेढ़ कप पानी। पानी डालकर हम इसे कंटिन्यूस ही हिलाते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा कुक होने में इसको। दो तीन मिनट में हमारी सूजी अच्छे से कुक हो जाएगी। सब्ज़ी हमारी कुक हो चुकी है, सूजी हमारी भुनी हुई है और पानी डालते ही एक अच्छा सा मिक्स हमारा तैयार हो जाएगा। दो तीन मिनट हम भून लेंगे तो जो हमने पानी डाला है वो हमारा सूख जाएगा। ये देखिए कितनी जल्दी जल्दी पानी इसमें मिक्स होता जा रहा है। इतना बढ़िया लग रहा है देखने में, कलरफुल सा, सुंदर सा। बहुत अच्छे से मिक्स होने वाला है अब ये हमारा। इसमें हम मिक्स करेंगे अब मोज़रेला चीज़, पिज़्ज़ा चीज़ जो होता है। मैंने दो बड़े चम्मच के करीब कद्दूकस करके डाल दिया है और एक उबले हुए आलू को कद्दूकस करके डाल दिया है। चीज़ ऑप्शनल है, आप ना डालना चाहें तो ना डालें, टेस्ट अच्छा देता है ये। अब सब कुछ डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम अपने फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। ये सब हमने जो तैयार किया है मीडियम फ्लेम पर ही किया है, तेज़ गैस नहीं रखा था, मीडियम पर ही हम सब कुछ भूनेंगे। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, एक डो टाइप कंसिस्टेंसी इसकी तैयार हो गई है। फ्लेम ऑफ कर दिया है हमने। थोड़ा सा इसे ठंडा कर लेंगे और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे क्योंकि चीज़ हमारा मेल्ट हो रहा है इसमें और पोटैटो भी हमने मिक्स किया है बाद में। इसे हम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। इतना बढ़िया लग रहा है ना, चीज़ सब मिक्स हो गया है, इतना सुंदर सा ये लग रहा है। ये हमने अपनी ट्रे तैयार कर ली है, बटर पेपर ग्रीस करके लगा लिया है हमने इसमें। अब इसमें हम अपने मटेरियल को फैला लेंगे अच्छे से। ये काफ़ी ठंडा हो चुका है पर पूरी तरह ठंडा नहीं है, हल्का हल्का गर्म है। इसे या तो हाथ से प्रेस कर लें, हाथ को चिकना करके, या स्पैचुला की हेल्प से, जैसे आपको करना ठीक लगे उसी अकॉर्डिंग आप इसको कर सकते हैं। बस हमें एकदम स्मूथ करना है इसको ऊपर से, फ्लैट एकदम। ये हमारा अच्छे से प्रेस करते हुए हमने सेट कर लिया है। इतना बढ़िया बढ़िया लग रहा है, मज़ा आ रहा है कि नहीं देखने में।
और ये मेरा थोड़ा सा और था जो मैंने दूसरी ट्रे में सेट किया है। इसे मैं आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दूँगी ताकि ये सेट हो जाए। ये आधे घंटे बाद मैंने फ्रिज में से निकाल लिया है और मैं इसके स्क्वायर्स कट कर रही हूँ। आप कटर से कोई और शेप देना चाहें तो वो भी दे सकते हैं। और अगर आप सुबह बनाना चाहते हैं तो रात को भी इसे तैयार करके फ्रिज में रख सकते हैं। सुबह इसको शैलो फ्राई करके खाने में यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, गरम कर लिया है और मैं इन स्क्वायर्स को शैलो फ्राई कर रही हूँ। आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। बेकिंग का मुझे आइडिया नहीं कि इसे बेक कर सकते हैं, नहीं मैंने कभी बेक नहीं किया है। इसे हम सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे। जब एक साइड से हमारा अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब हम दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। बहुत बढ़िया कुरकुरा सा, बाहर से कुरकुरा और अंदर से सॉफ्ट, बहुत बढ़िया ब्रेकफास्ट बनने वाला है हमारा ये। अभी ये एक साइड से नहीं हुआ है, पाँच छः मिनट लग जाएंगे इसको मीडियम फ्लेम पर। अभी कलर चेंज हो चुका है, अभी हो चुके हैं एक साइड से, हमने टर्न कर लिया है और हल्का सा प्रेस करते हुए हम दूसरी तरफ से भी इसको पका लेंगे। कितना सुंदर कलर लग रहा है इसका, कितना बढ़िया लग रहा है। जितना देखने में बढ़िया है उतना ही खाने में भी बढ़िया है। अभी हमारे दोनों साइड से पक चुके हैं, हम इसे निकाल लेंगे। पेपर नैपकिन पर भी आप निकाल सकते हैं ताकि इसका कोई एक्स्ट्रा ऑयल हो तो वो एब्जॉर्ब हो जाए। निकालने के बाद आप अपना सेकंड बैच फ्राई कर सकते हैं। और अगर अभी थोड़े ही खाने हैं तो थोड़े फ्राई कीजिए, बाकी आप फ्रिज में रख सकते हैं। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। Thanks for watching my dear friends.